हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे PowerPoint में presentation कैसे बनाते हैं। उस समय जब आप अपने presentation से संबंधित संपूर्ण डेटा को किसी अन्य प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर में हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का उपयोग करके क्रिएट कर दिए हों, उस अवस्था में जब आप उसे कॉपी और पेस्ट करते हैं, जैसा कि अन्य प्रोग्राम में होता है कि एक प्रोग्राम या एक सॉफ्टवेयर से दूसरे प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर में जब डेटा को आप पेस्ट करते हैं तो ज्यों का त्यों पेस्ट हो जाता है, लेकिन PowerPoint के अंतर्गत ऐसा नहीं होता है। उस अवस्था में हम अपने उस कंटेंट का स्क्रीनशॉट कैसे लें और फिर उसे PowerPoint में स्लाइड का रूप कैसे दें, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम अपने PowerPoint प्रोग्राम को ओपन कर लेते हैं। तो उसके लिए हमारे टास्क बार पर देखें तो PowerPoint का प्रोग्राम पिन है, मैंने इसे क्लिक किया और हमारा PowerPoint का प्रोग्राम देखें हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर ओपन हो गया है। यहाँ पर मैं ब्लैंक presentation को क्लिक कर दे रहा हूँ, बिल्कुल खाली खाली presentation चाहिए और इसी पर हमें अपना presentation तैयार करना है। फिलहाल इसे रहने देते हैं। अब हमें जिसके बारे में presentation बनाना है उसे ऑलरेडी हम पेज मेकर में टाइप करके रख चुके हैं, डिजाइन कर चुके हैं। हम चाहते हैं उसी का डेटा यहाँ पर लाकर पेस्ट कर दें और उसे एक स्लाइड का रूप दे दें। तो उसके लिए चलिए मैं अपने सबसे पहले पेज मेकर की उस फाइल को ओपन कर ले रहा है। तो देखें यहाँ पे Tally Prime part two all Tally display हो रहा है, यही हमारी वो पेज मेकर की फाइल है। इसे डबल क्लिक करके ओपन कर रहे हैं। अब किसी भी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर का फाइल होगा, जैसे आप उसे डबल क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट वो अपने प्रोग्राम में ओपन हो जाएगा। जैसा कि देखें ये पेज मेकर 7.0 में ओपन हो गया। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो हमने पहले से ही टैली के बारे में यहाँ पे टाइप करके रखा है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात है, जैसे हमने यहाँ पे रखा है टैली प्राइम इंग्लिश में, जस्ट उसके बगल में हमने रखा है टैली प्राइम हिंदी में। इसकी परिभाषा भी देखेंगे तो सेम वैसे ही है, ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश वर्ड का उपयोग किया गया है। तो चलिए एक बार हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और इस पर राइट क्लिक करके कॉपी कर ले रहे हैं। कॉपी करने के बाद जब हमने PowerPoint में चलते हैं तो देखें यहाँ पे क्लिक टू ऐड टाइटल और क्लिक टू ऐड सब टाइटल, किसी एक को क्लिक करके जब हम इसमें इसे पेस्ट करते हैं तो देखें ये पूर्णतः इंग्लिश में बदल चुका है। आप देख रहे हैं पूरा का पूरा यह इंग्लिश में चेंज हो गया। जो कि इंग्लिश में था वो तो था ही, साथ ही साथ जो हिंदी वाले हमारे वर्ड थे वो भी इंग्लिश में बदल चुके हैं। तो चलिए इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए, थोड़ा सा इसका साइज हम कम कर देते हैं। अब यहाँ पर फॉन्ट फैमिली या फॉन्ट के अंतर्गत आकर अगर जो हम इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज भी कर देते हैं, जैसे मान लेते हैं कृतिदेव जीरो टेन हमने कर दिया, जैसे हम करते हैं तो देखिए सब के सब हिंदी में बदल गए।
तो यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होती है दोस्तों कि आप हिंदी वाले को जब इंग्लिश में करते हैं तो इंग्लिश में बदल जाता है, इंग्लिश वाले को जब हिंदी में करते हैं तो वो कुछ इस तरह का बदल जाता है, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो उस अवस्था में क्या करना चाहिए? एक तो पहले हमने उतना सारा डेटा तैयार किया, बहुत सारा मेहनत किया पेज मेकर में, अब उसी को जब हम यहाँ पर ला रहे हैं तो प्रॉब्लम हो रही है। तो उसके लिए दोस्तों आप उसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए और स्क्रीनशॉट करने के बाद से यहाँ पर इमेज के रूप में ही स्लाइड तैयार कर लीजिए। चलिए देखते हैं कैसे। यहाँ पर जो ये प्लेस होल्डर आपको डिस्प्ले हो रहा है, प्लेस होल्डर के ये जो डॉट डॉट लाइन है इस पे माउस पॉइंटर ले जाएंगे तो चार मुंह का तीर बन जाएगा और जैसे ऐसा बन जाए तो उसे क्लिक कीजिए और क्लिक करते ही ये सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद कंप्यूटर के कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करें, देखिए वह डिलीट हो गया। यदि आप इन दोनों को डिलीट करना चाहते हैं तो सेम वैसे ही कर लें और यदि नहीं करना चाहते तो लेआउट में जाएं और लेआउट में जाने के बाद से यहाँ से ब्लैंक वाले को क्लिक कर दें। जैसे क्लिक करेंगे देखें यह ब्लैंक हो गया। अब दोस्तों पेज मेकर के अंतर्गत चलते हैं और यही हमारा कंटेंट है। अब इस कंटेंट को हमें पेस्ट नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। अब हमें इसे स्नाइप करना है। स्नाइप करने के लिए दोस्तों इसे डेस्कटॉप पर सबसे पहले व्यवस्थित कर लें, जिसके लिए कंट्रोल प्लस का उपयोग करें और इसे एडजस्ट कर लें अपने इस स्क्रीन पर। चलिए मैं थोड़ा सा इसे छोटा कर दे रहा हूँ और यहाँ पर लगभग लगभग संपूर्ण आ जा रहा है। अब आपको स्टार्ट बटन को क्लिक करना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है एस एन आई। जैसे आप ऐसा टाइप करेंगे तो स्नाइपिंग टूल नाम का एक प्रोग्राम यहाँ पर सर्च होकर आ जाएगा। अब इसे क्लिक कर देना है। जैसे इसे क्लिक करेंगे तो थोड़ी ही देर में स्नाइपिंग टूल नाम का यहाँ पर देखें एक विंडो आ गया और हमारा जो बैकग्राउंड के अंतर्गत या फिर जो एक्टिव पहले से प्रोग्राम था देखें वो हाईलाइट डिस्प्ले नहीं हो रहा है, देखें वो ब्लर हो चुका है, बहुत कम दिखाई दे रहा है। और देखेंगे सेंटर में तो प्लस साइन का यहाँ पे माउस पॉइंटर हमारा बदल गया है। अब यहाँ पर आपको वह एरिया सेलेक्ट करना है जिसे कि आप अपने presentation में यूज करना चाहते हैं या फिर कैप्चर करना चाहते हैं। तो उसके लिए टैली प्राइम हमको चाहिए, तो हमने टैली प्राइम को यहाँ पर सेलेक्ट किया। देखेंगे ध्यान से, जैसे सेलेक्ट करेंगे देखिए यहाँ पे स्नाइप होकर आ गया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर सेव को क्लिक करना है। जैसे सेव को क्लिक करेंगे सेव एज का एक विंडो आ जाएगा। तो हम यहाँ पर डेस्कटॉप को क्लिक करके और खाली जगह जो ये विंडो खुला हुआ है डेस्कटॉप का एक्सप्लोरर, यहाँ पर राइट क्लिक करके न्यू फोल्डर को क्लिक करके एक फोल्डर बना ले रहे हैं। यदि यहाँ से नहीं बनाना चाहते तो देखिए ऊपर डिस्प्ले हो रहा है फोल्डर, इसे क्लिक कर दें। ऑटोमेटिक देखें यहाँ पे बन गया न्यू फोल्डर। अब हम इसका नाम टाइप कर दे रहे हैं टैली प्राइम न्यू 2021 और इसे ओपन कर देना। इसे ओपन करने के बाद से यहाँ पर इसका नाम दे दे रहे हैं टू और सेव को क्लिक कर देना। तो ये हमारा टैली प्राइम का जो टाइटल है या यूं कहें हेडिंग है, तो यह सेव हो चुका है। अब स्नाइपिंग टूल को साइड में कर दें, अपने प्रोग्राम के अंतर्गत आए और ये सबसे पहले हमको चाहिए। हमने गलती से ये वाला ले लिया था तो इसको स्नाइप करना है, तो पुनः स्नाइप टूल को क्लिक कीजिए, न्यू को क्लिक कीजिए और इसे सेलेक्ट कर लीजिए। पुनः सेव को क्लिक कीजिए। आप देखेंगे कि आप उसी फोल्डर में हैं तो इसका नाम वन रख देंगे और सेव को क्लिक कर देंगे। पुनः इसे साइड में कर देंगे।
अब हमें इसकी परिभाषा को लेनी है, तो परिभाषा लेने के लिए पुनः स्नाइप टूल को क्लिक करना है, न्यू को क्लिक करना है और जो इसकी परिभाषा है उसे सेलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए हम इसे सेलेक्ट कर ले रहे हैं। फाइनली जब चारों तरफ से आप रिसाइज करके सेलेक्ट कर लें तब अपने माउस पॉइंटर को छोड़ें। जैसे छोड़ेंगे देखें यह कैप्चर होकर आ गया है, मतलब एक इमेज के रूप में आ गया है। अब पुनः सेव को क्लिक करें और इसका नाम थ्री दे दें। दोस्तों हम वन टू थ्री फोर इसलिए क्रम से कर रहे हैं ताकि हमें वहां पे दिक्कत ना हो जब हम स्लाइड तैयार करें तब। पुनः न्यू को क्लिक करें और अथवा को सिलेक्ट कर लें, सेव और इसका नाम फोर, सेव। पुनः न्यू को क्लिक करें और जो इसकी दूसरी परिभाषा है उसे सेलेक्ट करें। अब इसका नाम दे देंगे हम फाइव। अब अपने पेज को पुनः व्यवस्थित कर ले रहे हैं। पुनः स्नाइप में आएंगे, न्यू को क्लिक करेंगे और जो हमारा अगला हेडिंग है हम उसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हमने इसे सेलेक्ट कर लिया। थोड़ा सा देखें दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम हुई है, तो आप पुनः न्यू को क्लिक करें और पुनः इसे सेलेक्ट करें और सेव को क्लिक करें और इसका नाम दे दें सिक्स, सेव। पुनः न्यू को क्लिक करें और इसकी परिभाषा सेलेक्ट कर लें, सेव, सेवन और सेव। पुनः न्यू को क्लिक करें। अब हमें यहाँ पर फाउंडर ऑफ टैली को सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए पुनः न्यू, सेव और यहाँ पर एट, सेव, पुनः न्यू। अब यहाँ पे दोस्तों देखें इमेज भी है, चूंकि इमेज सिलेक्शन में पूरा नहीं आ पा रहा है तो उसके लिए आप सिर्फ इसकी परिभाषा को ही सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद से इसे सेव कर लें और सेव करने के बाद पुनः न्यू को क्लिक करें। अब सिर्फ इमेज को सेलेक्ट करें। तो चलिए हमने इमेज को सेलेक्ट कर लिया और सेव को क्लिक कर दिया और यहाँ पे इसका नाम दे दिया टेन। पुनः न्यू को क्लिक किया, क्योंकि ये वाली हमको हेडिंग चाहिए तो इस हेडिंग को हमने सेलेक्ट किया और इसे क्लिक कर दिया। पुनः सेव को क्लिक करेंगे और ग्यारह सेव। तो दोस्तों इस प्रकार आप समझ गए होंगे कि कैसे हमें स्नाइप करना है। अब इस प्रकार से जितने भी स्नाइप करने हैं या फिर इमेज निकालने हैं मैं फटाफट इसमें से निकाल ले रहा हूँ। आप स्क्रीन पर देखते रहें, अगर जो कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमसे पूछ लें। इसमें एडिटिंग की भी है तो मैं स्लाइम तो मैं स्नाइपिंग टूल के बारे में स्पेशली बताऊंगा, तो आपको उसके बारे में सब कुछ बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर न्यू को क्लिक कर रहे हैं।
अब फाइनली दोस्तों, आप अपने कंटेंट को या मैटर को जब स्नाइप कर चुके हों तो आप उस प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर को क्लोज कर दें जहां से आप अपने डेटा को कैप्चर कर रहे थे, और स्नाइप टूल को भी आप यहां से क्लोज कर दें, अब इसकी आवश्यकता नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दें कि अब हम आ चुके हैं अपने पावर पॉइंट के अंतर्गत और ये देखें यहाँ पर एक स्लाइड आपको डिस्प्ले हो रहा है। अब इसके अंतर्गत इंसर्ट टाइप को क्लिक करना है और पिक्चर्स नाम के कमांड को क्लिक करना है। इसे क्लिक करने के बाद से आपको अपने लोकेशन पर जाना है जहां पर आपने फोल्डर के अंतर्गत अपना पूरा डेटा कैप्चर करके रखा है। तो यहाँ पर डेस्कटॉप को क्लिक करेंगे, चूंकि हमने आपको बताया था कि डेस्कटॉप पर ही हम कैप्चर कर रहे हैं और साथ ही साथ हमने फोल्डर बनाकर भी आपको दिखाया था। तो हम यहाँ पे अपने फोल्डर का नाम टाइप कर ले रहे हैं। देखिए यही नाम था, टैली प्राइम न्यू 2021। इसे डबल क्लिक करेंगे और यह ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद सबसे पहले ध्यान दें दोस्तों, हमने सबसे पहले नंबरिंग करके रखा था ताकि आसानी से हम अपने इसे स्लाइड के अंतर्गत उपयोग कर सकें। तो उसके लिए सबसे पहले वाले इमेज को सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट को क्लिक कर देंगे। जैसे इंसर्ट करेंगे देखिए इमेज यहाँ पर आ चुका है। अब आप इसे अपने स्लाइड के अंतर्गत अपनी इच्छा अनुसार इसे साइज के हिसाब से व्यवस्थित कर लें। व्यवस्थित करने के बाद पुनः दोस्तों वही प्रक्रिया आपको दोहरानी है। इंसर्ट को क्लिक करनी है, पिक्चर्स को क्लिक करनी है और दूसरे नंबर का जो इमेज है उसे इंसर्ट कर लेना है और इसे क्रम से आपको व्यवस्थित कर लेना है, इसे कहाँ होना चाहिए और कैसे होना चाहिए। पुनः इंसर्ट को क्लिक करेंगे, पिक्चर्स में जाएंगे और इसकी जो परिभाषा थी आपको उसे इंसर्ट कर लेनी है। जैसा कि देखिए यहाँ पर आ चुका है। अब इसे थोड़ा सा हम बड़ा कर ले रहे हैं। यह पूर्णतः क्रिएट कर देने के बाद से किसी को भी यह बिलीव नहीं होगा कि यह टाइप नहीं किया गया, या अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो आपको भी यह नहीं पता चलेगा। इसका इमेज कैप्चर यानी कि स्नाइप करके यहाँ पर हमने इसका उपयोग किया है। अब चलते हैं आगे। अब आगे की तरफ दोस्तों आप चाहें तो इसी का स्लाइड तैयार कर सकते हैं या फिर न्यू स्लाइड को क्लिक करके आप नया स्लाइड ले सकते हैं। अब पुनः इंसर्ट को क्लिक करेंगे, पिक्चर्स को क्लिक करेंगे और अगला जो चौथा नंबर का है इसे इंसर्ट कर लेंगे, अथवा पुनः इंसर्ट में जाएंगे, पिक्चर्स को क्लिक करेंगे और इसका अगला नंबर का जो इमेज है उसे इंसर्ट कर लेंगे। दोस्तों ऐसे ही क्रम से आपको नया स्लाइड लेना है और सभी के सभी क्रम से इस इमेज को इंसर्ट कर लेना है। तो चलिए मैं आप सबको फटाफट इंसर्ट कर ले रहा हूँ, फिर आपको स्लाइड बना के दिखा रहा हूँ।
फाइनली दोस्तों, सभी इमेज को हमने अपने स्लाइड पर इंसर्ट कर लिया है। देखें टोटल नाइन स्लाइड है। चूँकि इन सभी स्लाइड के समूह को हम presentation बोलेंगे तो इस presentation को सबसे पहले हम सेव कर ले रहे हैं। तो उसके लिए फ़ाइल मेनू को क्लिक करना है या फ़ाइल टैब को क्लिक करना है। सेव या सेव है दोनों में से किसी एक को क्लिक करना है। इसे क्लिक करने के बाद आप चाहें तो अपने कंप्यूटर को ब्राउज करना चाहें तो ब्राउज को क्लिक करें या फिर डायरेक्ट यहाँ पे बहुत से लोकेशन आपको दिख जाएँगे जो कि पहले से आपने रिसेंटली में यूज़ किया होगा। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर डेस्कटॉप ही पसंद कर रहा हूँ तो मैंने डेस्कटॉप को क्लिक किया और presentation वन और इसका नाम हमने इसमें थोड़ा सा और करेक्शन कर दिया फॉर टैली प्राइम ताकि शीघ्रता से हमें इसकी पहचान हो सके और यहाँ पर सेव को क्लिक कर देंगे। जैसे हम करेंगे, ये हमारा टोटल स्लाइड या यूँ कहें तो हमारा presentation स्टोर हो जाएगा हमारे कंप्यूटर के हार्ड ड्राइव में। अब यदि यह प्रोग्राम बंद भी हो जाता है या कंप्यूटर अचानक बंद हो जाता है, तब भी यह सुरक्षित रहेगा। अब दोस्तों, अब हमें इसके अंतर्गत लगाना है ट्रांजिशन या एनिमेशन। तो चलिए एनिमेशन लगाकर हम चेक कर ले रहे हैं। तो टैली प्राइम पहला वाला जो इमेज था इसे सेलेक्ट रखेंगे और ट्रांजिशन के अंतर्गत आ जाएँगे। अगर जो आप ट्रांजिशन लगाते हैं तो ये पूरे के पूरे आपके स्लाइड पर एक्टिव होगा और वहीं पर जब आप एनिमेशन लगाते हैं तो करंट सेलेक्टेड टेक्स्ट या इमेज पर होगा। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैं स्प्लिट नाम का ये जो एनिमेशन दिख रहा है मैं इसे एक्टिव कर दे रहा हूँ। अगर जो आपको और भी एनिमेशन देखने हो या फिर आप ये समझ पा रहे हो इतना ही एनिमेशन है तो यहाँ पे मोर बटन को क्लिक करें, देखेंगे तो इसमें बहुत सारा एनिमेशन है। आप इन सब का उपयोग कर सकते हैं और इन सभी का उपयोग एक एक करके आपको सीखना होगा, तो एक एक को आपको खुद ही सेलेक्ट करके और उसका प्रीव्यू देखना होगा। या फिर इसे अच्छे से सीखना चाहते हैं तो हमारे PowerPoint के प्लेलिस्ट में जाइए, हमने सबका उपयोग बताया हुआ है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे स्प्लिट को क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे स्प्लिट को क्लिक करें, देखें कैसे ये प्रीव्यू होकर आ रहा है और यहाँ पे यह नंबरिंग दर्शा रहा है कि इस पर एक एनिमेशन एक्टिव हो गया। फिर से इसे देखना हो तो यहाँ प्रीव्यू को क्लिक करेंगे। देखिए अब एक बार थोड़ा रीचेक कर लेते हैं। टैली प्राइम, टैली का मतलब है गणना या मेल खाना और प्राइम का मतलब है मुख्य या प्रधान या फिर सर्वश्रेष्ठ। तो गणना करने का सबसे सर्वश्रेष्ठ सॉफ्टवेयर है हमारा टैली प्राइम। हम इसके बारे में यहाँ पर presentation तैयार कर रहे हैं। उसके बाद से हम यहाँ पे नीचे हेडिंग दी हुई है टैली प्राइम। ये तो हम समझ रहे थे, पूरा मेन हेडिंग था कि हम टैली प्राइम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर परिभाषा के लिए सबसे पहले हमने इसका यहाँ पर नाम रखा हुआ है। तो इसके लिए यहाँ पर फिर से हम किसी एनिमेशन का उपयोग करेंगे। तो चलिए एक बार एनिमेशन को हम चेक कर लेते हैं। जैसे ये वाला, ये भी चलेगा, अच्छा है। आप चाहें तो फ्लाई इन का भी उपयोग कर सकते हैं। देखें इसका नीचे की तरफ से ये प्रीव्यू होकर आ रहा है फ्लाई इन। एक बार प्रीव्यू को क्लिक करके चेक कर लेते हैं। देखिए अब उसके बाद से हमें इसकी परिभाषा को लानी है, जैसे ये जब आ जाए उसके थोड़ी देर बाद या क्लिक करने के बाद से यह आए और उसके बाद से फिर से इसे भी मैं फ्लाई इन को कर दे रहा हूँ। तो इसके लिए मैंने इसे क्लिक करा, जैसे हमने क्लिक किया देखिए हमारी परिभाषा यहाँ पर आ चुकी है, क्रम से वन टू थ्री। एक बार इसका हम प्रीव्यू करके चेक कर लेते हैं, तो उसके लिए प्रीव्यू को हमने क्लिक किया, देखिए क्लियर। सबसे पहले आएगा टैली प्राइम, उसके बाद से टैली प्राइम, उसके बाद से टैली प्राइम, उसका जो कि पूरा डिटेल्स। अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में दूसरे वाले पेज पर, तो हमने इसे क्लिक किया। अब अगर जो इस परिभाषा से आप संतुष्ट नहीं होते हैं तो इसके लिए हमने दूसरी परिभाषा भी यहाँ पर रखी हुई है, अथवा करके आप या तो इस परिभाषा का उपयोग करें या फिर उस परिभाषा का। तो अथवा को मैंने क्लिक करा और इस पर मैंने स्प्लिट लगा दिया। स्प्लिट लगाने के बाद से फिर से दूसरे वाले इमेज को क्लिक किया और फ्लाई इन को क्लिक कर दिया। देखिए यहाँ पर इसकी परिभाषा दूसरी वाली आ गई। अब तीसरे पे चलते हैं, सेम वही प्रक्रिया आपको करनी है। यहाँ पर मैंने स्प्लिट को क्लिक किया और दूसरे वाले को मैंने कर दिया फ्लाई इन। फिर अगले पेज पर चलते हैं। अब यहाँ पर भी एक हेडिंग है, तो इस हेडिंग को हमने सेलेक्ट किया और इसको कर दिया स्प्लिट, और यहाँ पे इनके बारे में हमने बताया है या यूं कहे तो परिभाषा है, तो हमने इसे फ्लाई इन कर लिया। इनके इमेज पर भी सेम यही चीज हमने लगा दिया, या चाहे तो फेड लगा सकते हैं। इमेज यहाँ पर डिस्प्ले होने लगेगा वन टू थ्री। जिसे पहले सेलेक्ट करेंगे वो पहले प्रीव्यू होगा, ये हमेशा याद रखेंगे। अब आते हैं पांचवें नंबर के स्लाइड पर, तो हेडिंग को हमने सेलेक्ट किया और इसे कर दिया स्प्लिट, और ये रही इसकी परिभाषा, तो फ्लाई इन, और यहाँ पर हमने लगा दिया टेक्स्ट के ऊपर, और यहाँ पर हमने पिक्चर के ऊपर लगा दिया फेड। अब आ जाते हैं छठवें नंबर पर, फिर से हमने हेडिंग को सेलेक्ट किया। हेडिंग को सेलेक्ट करने के बाद स्प्लिट, फिर दूसरे इमेज को सेलेक्ट किया जो कि इसकी परिभाषा है फ्लाई इन, फिर अगले स्लाइड पर इसे हमने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर आप और भी कुछ दे सकते हैं सिर्फ, जैसे हम इसे क्लिक कर दे रहे हैं, कुछ इस तरह का आएगा। चलिए ये भी अच्छा है, हमने ये वाला स्लाइड इस पर लगा दिया। आठवें नंबर के स्लाइड पे चलते हैं। सबसे पहले ऊपर देखें हेडिंग है, तो हेडिंग के लिए हम लगा देना स्प्लिट, या फिर और देख लेते हैं, जैसे ये वाला लगा देते हैं, कुछ इस तरह का। और ये उसका पूरा ब्रीफ नॉलेज है टैली सॉफ्टवेयर का, तो हमने उसका इमेज कैप्चर करके यहाँ रखा है, चूंकि आपको शुरू में ही बताया था, तो इसे हम शेप वाला लगा देना है जो कि ये अच्छा दिखाई देगा। अब नौवें नंबर पे चलते हैं और ये आखिरी हमारा एक नोट बचता है, तो इस नोट को भी हमने कर दिया शेप में ही। क्लियर। फाइनली हमने एक से लेकर नौ तक स्लाइड पे सभी के सभी ट्रांजिशन, इमेज के ऊपर ट्रांजिशन लगा लिया है। आप चाहें तो पर स्लाइड के बीच में भी आप ट्रांजिशन लगा सकते हैं, लेकिन वो उतना प्रोफेशनली नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर लगाने की आवश्यकता नहीं है। वैसे जब आप पावर पॉइंट पढ़ेंगे तो वो आपको समझ में आ जाएगा। फाइनली एक बार इसका रिव्यू कर लेते हैं। रिव्यू करने के लिए F5 की को प्रेस करेंगे तो ये प्ले हो जाएगा। तो चलिए हम अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से F5 की को प्रेस कर दे रहे हैं।
जैसे हमने प्रेस किया, देखें हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर व्हाइट पेज डिस्प्ले हो रहा है। अब यहाँ पर जैसे हम सिंगल क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक देखिए सबसे पहला वाला जो हेडिंग था आ गया टैली प्राइम। टैली प्राइम को हिंदी में हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, या यूं कहें तो टाइप करके रखा है, लेकिन यह फिलहाल इमेज के रूप में। पुनः क्लिक करेंगे तो इसका हेडिंग आ जाएगा टैली प्राइम। पुनः क्लिक करेंगे तो इसकी परिभाषा आ जाएगी। अब इसी परिभाषा को हम बोल देंगे मुंह से या स्पीकर इसे बोलेगा तो यह हमारा एक presentation हो गया। पुनः क्लिक करेंगे पेज गायब हो जाएगा। पुनः क्लिक करेंगे पेज नंबर दूसरे का जो कंटेंट होगा वो आता जाएगा। चलिए मैं क्लिक कर दे रहा हूँ फटाफट। आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर यह सब ऑटोमेटिक आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। आप चाहें तो समय देकर या फिर अपनी इच्छा अनुसार टाइम के अनुसार आप इसे स्लाइड करके या ट्रांजिशन करा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्लिक से फायदा है कि हम किसी भी हेडिंग या फिर किसी भी परिभाषा के ऊपर जितना समय ले सकें उतना समय लेकर पुनः हम क्लिक करेंगे तभी वह चेंज होगा। यानी कि हम किसी भी टेक्स्ट के ऊपर या इमेज के ऊपर जितना चाहें उतना समय ले सकते हैं और बोल सकते हैं। तो चलिए हम पुनः इसे क्लिक कर देते हैं, नेक्स्ट नंबर पेज पर पहुंच जाते हैं जो कि आखिरी है, और पुनः क्लिक करेंगे हमारा स्लाइड एंड हो जाएगा। स्लाइड से बाहर आने के लिए एस्केप की को प्रेस करेंगे और पुनः अपने स्लाइड को सेव कर लेंगे, या यूं कहें तो presentation को सेव कर लेंगे। उसके लिए कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एस की प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिक हमारा स्लाइड सेव हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा, अगर जो पहले से किसी भी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम में आपने अपने किसी भी सब्जेक्ट के संबंधित कंटेंट को टाइप कर लिया है, इमेज कैप्चर करके रख लिया है, तो उसे पुनः presentation में कैसे यूज करें स्नाइपिंग टूल की मदद से स्नाइप करके। आशा करते हैं दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही रोज टिप्स, ट्रिक और नॉलेजफुल वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।